Hello everyone, welcome to SuccessWithRai ACADEMY. 19 July 2021 के दैनिक जागरण के राष्ट्रीय संस्करण को आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे मेन हेडिंग जो दैनिक जागरण ने बनाई है वो है संसद में सरकार हर मुद्दे पर चर्चा को तैयार है, और ये स्टेटमेंट दिया है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने। ये स्टेटमेंट इसलिए आया है क्योंकि आज से मानसून सत्र, संसद का मानसून सत्र शुरू होने वाला है। इसमें जो ये सत्र है वो 13 अगस्त तक चलेगा और इसमें कई मुद्दों पर चर्चा की जानी है और जो नए हमारे मंत्री बने हैं उनकी भी परीक्षा होगी, उनका क्या रोड मैप है आगे आने वाले दिनों में इस संसद सत्र में पता चलेगा। देखिए, सर्वदलीय बैठक में सरकार ने विपक्षी दलों से सुझाव भी मांगे और बैठक में टोटल 33 राजनीतिक दलों के 40 से ज़्यादा नेता मौजूद थे। इसमें कांग्रेस की ओर से राज्यसभा में नेता प्रतिपक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे, कांग्रेस के अधीर रंजन चौधरी, सपा के डॉक्टर राज रामगोपाल यादव, बसपा के सतीश चंद्र मिश्र, इसी तरीके से और भी लोग इसमें शामिल थे। रविवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अगुवाई में एक सर्वदलीय बैठक बुलाई गई थी। तो ये मानसून सत्र है। आपको ये पता होना चाहिए कि सामान्यतः संसद के प्रतिवर्ष कितने सत्र होते हैं। तो संसद के प्रतिवर्ष तीन सत्र होते हैं। पहला होता है बजट सत्र, जो फरवरी से लेकर मई तक चलता है। उसके बाद होता है मानसून सत्र, जो कि जुलाई और अगस्त तक, जुलाई से अगस्त तक चलता है। और उसके बाद होता है शीतकालीन सत्र या शीतकालीन अधिवेशन कह सकते हैं आप, जो नवंबर से दिसंबर तक चलता है। यानी संसद के तीन सत्र होते हैं, बजट सत्र, मानसून सत्र और शीत शीतकालीन सत्र। तो ये आपको मंथ भी पता चल गए, फरवरी से मई, जुलाई से अगस्त और नवंबर से दिसंबर। तो ये हमारा दूसरा सत्र है। नेक्स्ट न्यूज पर आते हैं। अफगानिस्तान ने पाक से राजदूत को वापस बुलाया और ये तब निर्णय आया है जब वहां पर जो अफगानिस्तान के राजदूत थे पाकिस्तान में, नजीबुल्लाह अखिल अलीखी, उनकी बेटी सिलसिला अखिलिखी के ने मतलब जो उन इस्लामाबाद में उनका पहले अपहरण किया गया और उनको यातनाएं दी गईं। इसके बाद अफगानिस्तान ने पाकिस्तान से अपने राजदूत को वापस बुला लिया है। इसमें हालांकि पाकिस्तान द्वारा कहा जा रहा है कि दोषियों को नहीं बख्शा जाएगा, लेकिन इस पर अफगानिस्तान ने कड़ी आपत्ति जताते हुए उन्हें वापस बुलाया है। तालिबान आतंकियों की मदद के आरोप से घिरी पाकिस्तान सरकार की परेशानी इस घटना से और बढ़ गई है। मामले में अब तक किसी की गिरफ्तारी नहीं हुई है और ये सिलसिला जो है वो अलीखी का उस वक्त अपहरण किया गया जब वह टैक्सी से कहीं जा रही थी। अलीखिल राजधानी के एफ नाइन पार्क इलाके में पाई गई थी और उनके शरीर पर प्रताड़ना के निशान देखे गए थे। तो इस न्यूज़ में आप देख रहे होंगे कि लगातार अफगानिस्तान जो है वो इस समय हॉट टॉपिक बना हुआ है और कल जो न्यूज़ आई थी उसमें ये बताया गया है कि अमेरिका जो सितंबर में सितंबर 2021 में अपने सैनिकों की वापसी को लेकर आश्वस्त था, अब वो अपने सैनिकों की वापसी कुछ महीने के लिए रोक सकता है, क्योंकि वहाँ पर जिस तरीके से तालिबान अफगानिस्तान पर हावी हो रहा है उसको देखते हुए अमेरिकी सैनिकों ने, यानी कि अमेरिकी सरकार ने अपने सैनिकों की वापसी को रोकने का मन बनाया है। अभी इस पर निर्णय नहीं लिया गया है। अफगानिस्तान के बारे में आपको कई बार बताया गया है। अफगानिस्तान की राजधानी काबुल है, यहाँ की करेंसी अफगान अफगानी है और यहाँ के राष्ट्रपति अशरफ गनी हैं। उसके बाद तालिबान जो है उसकी स्थापना सितंबर उन्नीस सौ चौरानवे में 1994 में कांधार अफगानिस्तान में ही हुई थी और ये एक पाक समर्थित आतंकवादी संगठन है। नेक्स्ट न्यूज़ पर आते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ है कि मोदी सरकार के चलते पाक एफ ए टी एफ की ग्रे लिस्ट में बना रहेगा। अब तो सबसे पहले आपको ये जानना है कि एफ ए टी एफ क्या है। तो एफ ए टी एफ का फुल फॉर्म होता है फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स। एक, यह एक अंतर सरकारी निकाय है जिसे फ्रांस की राजधानी पेरिस में जी सेवन समूह के देशों द्वारा 1989 में स्थापित किया गया था। इसका काम अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर धन शोधन यानी मनी लॉन्ड्रिंग, सामूहिक विनाश के लिए हथियारों के प्रसार को और आतंकवाद के वित्त पोषण पर नियंत्रण रखने के लिए बनाया गया था। अब इसमें पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में रखा गया है। ग्रे लिस्ट का मतलब होता है निगरानी सूची। ग्रे लिस्ट में अगर आप हैं तो यानी कि आपकी अर्थव्यवस्था, यानी कि जो पैसों का लेन देन है, कहाँ से आ रहा है, कहाँ पर खर्च हो रहा है, इसकी निगरानी की जाएगी। और अगर आप इस पर लगातार बने रहते हैं काफ़ी देश दिनों तक या कई महीनों और वर्षों तक अगर आप ग्रे लिस्ट में बने रहते हैं, उसके बाद आपको ब्लैक लिस्ट किया जाता है। ब्लैक लिस्ट होने का मतलब है आप पर कई तरीके के अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय आप कह सकते हैं प्रबंध प्रतिबंध लगाए जाते हैं। यानी कि आपकी कई योजनाओं के लिए जो फंडिंग होती है विदेशी बैंकों से, वर्ल्ड बैंक से, आईएमएफ से, इन सब पर पूरी तरीके से रोक लगा दी जाती है और नए प्रतिबंध लगाए जाते हैं।
विदेश मंत्री एस जयशंकर ने रविवार को कहा कि नरेंद्र मोदी सरकार की कोशिशों से ही पाकिस्तान वित्तीय कार्रवाई कार्य बल यानी कि फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स की ग्रे लिस्ट सूची में बना हुआ है। उन्होंने यह भी कहा कि मोदी सरकार ने दुनिया को यह बता दिया है कि अब चीन के दबाव में नहीं आएगा। संसद के मानसून सत्र से पहले मोदी सरकार की विदेश नीति पर भाजपा नेताओं को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए संबोधित करते हुए जयशंकर ने कहा कि सरकार ने पड़ोसी देशों के साथ सौहार्दपूर्ण संबंध बनाए रखने का प्रयास किया है। सरकार की सराहना करते हुए विदेश मंत्री ने कहा कि प्रधानमंत्री ने जी सेवन या जी ट्वेंटी जैसे अंतर्राष्ट्रीय मंचों के माध्यम से आतंकवाद को वैश्विक चिंता का विषय बनाना सुनिश्चित किया है। नेक्स्ट न्यूज पर आते हैं। नेक्स्ट न्यूज देखिए कि अफगानिस्तान में भारतीय परियोजनाओं पर खतरा बढ़ा। अफगानिस्तान पर कब्जे के लिए जारी जंग के बीच पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी आईएसआई ने भारत की ओर से चलाई जा रही परियोजनाओं को निशाने पर ले लिया है। आईएसआई ने तालिबान और अफगान सेना से लड़ रहे पाकिस्तानी लड़ाकों को भारत द्वारा तैयार किए गए प्रतिष्ठानों को तबाह करने के निर्देश दिए गए हैं। अफगानिस्तान में तालिबान व अन्य आतंकी संगठनों को पाक सेना और उनकी खुफिया एजेंसी आईएसआई संचालित कर रही है। ऐसी खबरें भी हैं कि अशरफ गनी सरकार से लड़ने के लिए पाकिस्तान के दस हजार से अधिक लड़ाके अफगानिस्तान पहुंच गए हैं। अफगानिस्तान की निगरानी करने वाले सरकारी सूत्रों ने बताया कि पाकिस्तान और तालिबान लड़ाकों को विशेष निर्देश के साथ भारत द्वारा निर्मित संपत्तियों को निशाना बनाने के और वहां के भारतीय सद्भावना के किसी भी प्रतीक को हटाने के लिए भेजा गया है। अफगानिस्तान के चौंतीस प्रांतों में भारत की मदद से तकरीबन पाँच सौ छोटी और बड़ी परियोजनाएं को या तो अंजाम दे दिया गया है या उस पर काम जारी है। नेक्स्ट न्यूज़ पर आते हैं। नेक्स्ट पेज है हमारा एडिटोरियल पेज। एडिटोरियल पेज में जो पहला आर्टिकल है वो उत्तर प्रदेश विधानसभा के अध्यक्ष हृदय नारायण दीक्षित द्वारा लिखा गया है और वो आर्टिकल है कानून की आवश्यकता पर भी हो विचार। जिस तरीके से पुराने कानूनों की बात हो रही, हटाने की बात हो रही है, उसके बाद जो राष्ट्रद्रोह का एक कानून है जिसकी अब आवश्यकता नहीं है, वो काफ़ी पुराना कानून है, वो महात्मा गांधी पर लगाने के लिए अंग्रेजों द्वारा बनाया गया था, तो लगभग सौ वर्षों से भी पुराना कानून है और उसको अब बदलने की, उसमें संशोधन करने की बात चल रही है। और भी ऐसे कई कानून हैं जिनका दुरुपयोग आज के समय में होता है और कई ऐसे कानून बनाने की भी ज़रूरत है जिसका सही समय पर सही तरीके से उपयोग किया जा सके। इन सब बातों को आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
भारतीय रा, भारतीय राष्ट्र राज्य संप्रभुत्व सत्ता है। व्यक्ति की तरह राष्ट्र राज्य की भी अस्मिता है। राष्ट्र को भी आत्मरक्षा के अधिकार हैं। भारतीय दंड संहिता यानी कि आईपीसी की धारा 121, 121 ए, 122, 123, 124 और 124 ए में राजद्रोह से निपटने के प्रावधान हैं। इसमें से 124 ए के दुरुपयोग और खात्मे का पर बहस जारी है। इस कानून में उल्लेख है कि जो कोई बोल गए, लिखे गए शब्द या संकेतों या दृश्य रूपेण द्वारा या अन्यथा भारत में विधि द्वारा स्थापित सरकार के प्रति घृणा या अवमान पैदा करेगा या उसकी कोशिश करेगा, उसका प्रसार करेगा, प्रयत्न करेगा, वह तीन वर्ष के लिए या आजीवन कारावास के लिए भेजा जा सकता है। यानी कहीं ना कहीं से वो भारत की छवि को या अंतरकला को बढ़ाने की कोशिश करेगा, उस पर 124 ए लगाया जाएगा और उसे तीन साल से लेकर आजीवन सजा का प्रावधान रखा गया है। सर्वोच्च न्यायालय ने इस कानून के दुरुपयोग पर भी चिंता व्यक्त की है। उन्होंने कहा है कि सरकार ने कई पुराने कानून तो रद्द किए हैं, लेकिन इस पर ध्यान नहीं दिया है। हालाँकि ये जो कानून है वो गांधी और तिलक के विरुद्ध भी प्रयोग हुआ था, यानी कि वो गांधी जी के खिलाफ अंग्रेजों ने लगाया था, तिलक के विरुद्ध भी अंग्रेजों ने लगाया था। तो इसका ये एक दुरुपयोग ही था, क्योंकि इन दोनों ने ही भारत की आज़ादी में महत्वपूर्ण योगदान और आप कह सकते हैं आज़ादी दिलाई। क्या स्वतंत्रता के बाद भी इस कानून की जरूरत है? कानून के दुरुपयोग बेशक गंभीर बात है, लेकिन कानून की आवश्यकता पर भी विचार करना चाहिए। हालाँकि दुरुपयोग हुआ है इस कानून का, लेकिन क्या अब इस कानून की भारत को जरूरत नहीं है? क्या राजद्रोह नहीं होता है अभी भी? कई ऐसे एग्जाम्पल हैं जिससे पता चलता है कि अभी भी राजद्रोह भारत में कहीं ना कहीं होता है। कानून का मसौदा विधेयक पेश करते समय प्रस्तावित विधि के उद्देश्य और कारण बताए जाते हैं। राजद्रोह कानून के विरुद्ध सबसे बड़ा आरोप दुरुपयोग का है। इसके लिए कानून का उपयोग करने वाला तंत्र जिम्मेदार है, कानून नहीं। अवैध हथियार रखना अपराध है, इसके लिए शस्त्र अधिनियम है। यह कानून समाज के लिए उपयोगी है, लेकिन पुलिस इसी कानून में निर्देशों को, निर्दोषों को जेल भी भेज देती है। क्या इसी आधार पर कानून समाप्त करना सही हो सकता है? यहाँ तमाम कानूनों का दुरुपयोग होता है, लेकिन मात्र दुरुपयोग के आधार पर ही किसी कानून की समाप्ति नहीं की जा सकती है। अब अगर हम इसमें राजद्रोह संबंधी कानून की जो बात करें, उसमें दो मुख्य आरोप विचार अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता में बाधक होना है। विचार अभिव्यक्ति संविधान का मौलिक अधिकार है, लेकिन यह निरपेक्ष और असीम नहीं है। इससे जुड़े अनुच्छेद चौदह में विचार स्वतंत्र पर भारत की प्रभुता, अखंडता, सुरक्षा, लोक व्यवस्था और न्याय अवमानना आदि के बंधन हैं। अब यहाँ पर बात हो रही है मौलिक अधिकारों की, तो आपको ये पता होना चाहिए कि मौलिक अधिकार क्या होते हैं। देखिए, मौलिक अधिकार उन अधिकारों अधिकारों को कहा जाता है जो व्यक्ति के जीवन के लिए मौलिक होने के कारण संविधान द्वारा नागरिकों को प्रदान किए जाते हैं और इनमें राज्य द्वारा हस्तक्षेप नहीं किया जाता है। भारत में छह मौलिक अधिकार हैं। छह मौलिक अधिकार हैं, जिसमें से पहला है समता का अधिकार, यानी कि समानता का अधिकार। सबको समान अधिकार है जीने का, रहने का, खाने का, इन सब का उन्हें समान अधिकार है और ये अनुच्छेद चौदह से अट्ठारह तक बताया गया है। फिर है स्वतंत्रता का अधिकार, सभी को स्वतंत्र रहने का अधिकार है, स्वतंत्र बोलने का अधिकार है और ये अनुच्छेद 19 से लेकर 22 तक में बताया गया है। शोषण के विरुद्ध अधिकार, अगर आपके खिलाफ कोई आपका कोई शोषण कर रहा है, आपको परेशान कर रहा है, तो वो आपका अधिकार है कि आप उसका विरोध करें। यह है अनुच्छेद 23 से लेकर 24 में वर्णित है। उसके बाद है धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार। भारत के नागरिकों को धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार है, वो कोई भी धर्म अपना सकते हैं, उन पर दबाव नहीं बनाया जा सकता कि आपको इस धर्म को अपनाना है, और इसका उल्लेख किया गया है 24 से लेकर 28 अनुच्छेद में। उसके बाद है संस्कृति और शिक्षा संबंधी अधिकार। सबको अपनी संस्कृति अपनाने का, शिक्षा पाने का पूरा अधिकार है भारत में, और इसे अनुच्छेद 29 से लेकर 30 तक में बताया गया है। संवैधानिक उपचारों का अधिकार, संवैधानिक जो तरीके हैं भारत के, उसे सब पर समान रूप से लागू किया जाता है, उस पर कोई भी उसे अपना सकता है, उसके तहत कोई भी न्याय पा सकता है। ये अधिकार अनुच्छेद 32 में दिए गए हैं। तो ये मौलिक अधिकार हैं। उसके बाद आपने एक यहाँ पढ़ा कि अनुच्छेद 19, तो अनुच्छेद 19 क्या है? देखिए, भारत के संविधान में अनुच्छेद 19 के तहत लिखित और मौलिक मौखिक रूप से अपना मत प्रकट करने हेतु अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के अधिकार का प्रावधान किया गया है। भारत के सभी नागरिकों को विचार करने, भाषण देने और अपने व अन्य व्यक्तियों के विचारों के प्रचार की स्वतंत्रता है। अनुच्छेद 19 में कितने भाग हैं ये भी जान लीजिए कि विचार, इसमें पहला भाग है विचार अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता। 19 ए में है बिना हथियारों के शांतिपूर्ण सभा करने की स्वतंत्रता। 19 बी में है संगठन और संघ बनाने की स्वतंत्रता। 19 सी में है भारत के पूरे क्षेत्र में स्वतंत्र रूप से घूमने यानी भ्रमण की स्वतंत्रता। और 19 डी में है भारत के किसी भाग में स्थायी रूप से रहने की स्वतंत्रता।
तो ये अनुच्छेद 19 था। आई होप आपको अभी तक समझ में आया होगा। राजद्रोह कानून की संवैधानिकता का परीक्षण उचित है। वर्ष उन्नीस सौ बासठ में सर्वोच्च न्यायपीठ ने केदारनाथ मामले में 124 ए की संवैधानिकता का परीक्षण किया था और इसे संवैधानिक घोषित किया था। यह भी कहा गया था कि नागरिकों को सरकार की आलोचना करने का पूरा अधिकार है, बशर्ते वे हिंसक विचार से दूर रहें। भारत में सरकारों की आलोचना होती है, असहमति के अवसर अवसर पर वैचारिक टकराव भी होते हैं। मूलभूत प्रश्न है कि राष्ट्रीय अखंडता और संप्रभुता पर भी आक्रमण करना आक्रमण करना सिर्फ सरकार की ही आलोचना है। देखिए, नेहरू जी ने डिस्कवरी ऑफ इंडिया में देश की धरती और लोगों को भारत माता बताया है। विभिन्न विभिन्न समूहों द्वारा भावनाएं आहत होने की चर्चा बहुधा चलती है। राष्ट्रीय अखंडता का अपमान देशद्रोह की श्रेणी में क्यों नहीं आता है? राष्ट्रद्रोह के अस्तित्व को चुनौती है। भारत में राजद्रोह की घटनाएं घटित होती रहती हैं, कभी करनी द्वारा और बहुधा कथनी द्वारा। राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में नारेबाजी हुई थी कि भारत तेरे टुकड़े होंगे। इस नारेबाजी को राजद्रोह नहीं कहेंगे तो और क्या कहेंगे। दूसरी नारेबाजी हुई थी कि अफजल हम शर्मिंदा हैं, तेरे कातिल जिंदा हैं। यह दो सिद्ध भारत विरोधी राजद्रोही आंदोलन का ही मापदंड है। ऐसी घटनाएं विचार और मंसूबे देशद्रोही हैं, ये राजद्रोह की ही श्रेणी में आती है। आईपीसी की धारा 24 ए में इनका विचारण संभव है। राष्ट्र राज्य की अस्मिता का विधिक संरक्षण जरूरी है। सक्रिय राष्ट्र विरोधी शक्तियों से निपटने के लिए कानून जरूरी है। ये ताकतें किसी न किसी रूप में अपने मंसूबे पूरे करने में लगी हैं। आतंकियों की हर संभव सहायता यही ताकतें करती हैं। न्यायमूर्ति रमन्ना ने कहा था कि राजद्रोह कानून पर विचार अभिव्यक्ति के लिटमस टेस्ट से परीक्षण का समय आ गया है। अटॉर्नी जनरल के के वेणुगोपाल ने तर्क दिया कि दुरुपयोग रोकने के लिए कुछ मार्गदर्शी रक्षोपाय जोड़कर कानून का सही लक्ष्य पाया जा सकता है। उनके अनुसार इस कानून का सुनिश्चित उद्देश्य व प्रायोजन विचार अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता अनिवार्य है। वह खूबसूरत मौलिक अधिकार है, लेकिन राष्ट्रीय संप्रभुता अखंडता को के तोड़को के विरुद्ध विधिक कार्रवाई कानून की भी जरूरत है। नेक्स्ट आर्टिकल है इतिहास के इतिहास को दुरुस्त करने का अवसर, और ये आर्टिकल लिखा है महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हिंदी विश्वविद्यालय वर्धा में प्रोफेसर कृष्ण कृपा शंकर चौबे द्वारा। इन्होंने इतिहास में कुछ तथ्यों को तोड़ मरोड़ कर या फिर स्पष्ट रूप से न बताए जाने पर यहाँ पर आर्टिकल लिखा है। उन्होंने बताया है कि कई ऐसे, इन्होंने ये बताया कि बेसिकली जब बच्चों को हिस्ट्री पढ़ाई जाती है तो ये पढ़ाया जाता है कि वो राजा उनसे हार गए, ये राजा विदेशी आक्रमण में हार गए, पराजित हुए, भारत पर दूसरों का शासन चला। लेकिन ये नहीं बताया जाता है कि उन राजाओं ने कितने विदेशी आक्रमणों को रोका, विदेशियों को हराया, कितने वर्षों तक भारत को विदेशी आक्रमणों से बचाया है। ये इन सब के लिए अब इतिहास में आप कह सकते हैं कि करेक्शन की ज़रूरत है। शिक्षा से जुड़ी संसद की स्थायी समिति ने स्कूलों में पढ़ाए जाने वाले इतिहास को दुरुस्त करने के लिए देश भर के शिक्षाविदों और विद्यार्थियों से सुझाव मांगे हैं। यह पहल तार्किक ही है, क्योंकि आज अभी जो इतिहास पढ़ाया जाता है वह एकांकी और पक्षपातपूर्ण है। यह पढ़ाया जाता है कि भारतीय राजाओं ने बड़ी लड़ाई लड़ी और हार गए, किंतु उन्होंने जो युद्ध जीते उसका वृत्तांत नहीं जताया जाता। उदाहरण के लिए आठवीं शताब्दी में 36 वर्षों तक युद्ध कर अपने राज्य का विस्तार कर रहे कश्मीर के कंकोटक नागवंशी सम्राट ललितादित्य मुक्तापिंड के बारे में स्कूली इतिहास की किताबें खामोश हैं। उन्होंने अरब के मुसलमान आक्रांताओं तथा तिब्बती सेनाओं को पीछे ढकेला था। उनका राज्य पूरब में बंगाल, दक्षिण में कोंकण, पश्चिम में तुर्क, तुर्किस्तान और उत्तर पूर्व में तिब्बत तक फैला था। ललितादित्य ने कश्मीर में मार्तंड मंदिर बनवाया था। ग्यारहवीं शताब्दी में गजनवी सेनापति सैयद सालार मसूद गाजी, गाजी को पराजित करके करने वाले सरस्वती के राजा सुहेल देव के बारे में भी स्कूली इतिहास की किताबों में सुसंगत तर्क विवरण नहीं मिलता है। इसी तरह 1741 में डचों को हराने वाले राजा मार्तंड वर्मा के बारे में इतिहास की किताबें प्रकाश नहीं डालती हैं। चोल, चालुक्य, देववर्मन, अहोम राजाओं के बारे में भी इतिहास की किताबें लगभग ही मौन हैं। दक्षिण भारत से लेकर उड़ीसा, बंगाल और पूर्वोत्तर के अनेक प्रतापी राजाओं ने दो ढाई सौ वर्षों तक शासन किया, पर उनके बारे में स्कूली इतिहास की किताबों में कोई भी विवरण नहीं मिलता है। स्कूलों में भारत का जो इतिहास पढ़ाया जाता है वह मुख्यतः दिल्ली का इतिहास है। अभी राष्ट्रीय शिक्षा नीति को लागू करने की प्रक्रिया चल रही है। ऐसे समय इतिहास के एकांकी पक्ष को दूर करने का सुअवसर हाथ से नहीं जाने देना चाहिए। किसी भी देश का इतिहास कितना ही गौरवपूर्ण क्यों ना हो, जब तक उसे सही ढंग से प्रस्तुत नहीं किया जाता तब तक वह प्रेरणादायी नहीं हो सकता है। बहुत कम पुस्तकें हैं जिनमें जिनसे प्रेरणा ली जा सके। इस दृष्टि से काशी प्रसाद जायसवाल की किताब हिंदू राज्य तंत्र और गोविंद सखाराम सरदोसई सरदेसाई द्वारा बारह खंडों में लिखी गई भारत का इतिहास को मानक माना जा सकता है। हिंदू राज्य तंत्र पुस्तक दो खंडों में विभक्त है। पहले खंड में आरंभिक काल, महाभारत काल के राजनीतिक ग्रंथ, चौथी एवं पांचवी शताब्दी के ग्रंथों, हिंदू धर्म धर्मशास्त्रकारों के चौदहवीं से अठारहवीं शताब्दी तक के ग्रंथों, छठी एवं सातवीं शताब्दी के ग्रंथों और आरंभिक मध्य युग के ग्रंथों, नीति एवं धर्म संबंधी ग्रंथों का विवेचन किया गया है। उसके बाद सभा समितियों के कार्य का विवरण देते हुए हिंदू प्रजातंत्रों के आरंभ का इतिहास बताया गया है। इसके अलावा उन सभी गैर राजनीतिक व्यक्तियों का इतिहास भी पढ़ाया जाना चाहिए जिनका समाज पर असर था या जिनका राष्ट्र निर्माण में योगदान रहा है। जैसे कबीर का जो प्रभाव समाज पर रहा है उसे केवल साहित्य नहीं इतिहास में भी शामिल करना चाहिए। उसी तरह इतिहास के विद्यार्थियों को शंकराचार्य के बारे में भी बताया जाना चाहिए कि किस तरह उन्होंने पूरब में गोवर्धन मठ, पश्चिम में शारदा मठ, उत्तर में ज्योतिर्मठ और दक्षिण में श्रृंगेरी मठ की स्थापना की। चारों दिशाओं में स्थापित होने वाले ये मठ भारत की एकता का परिचय देने वाला चिन्ह है। इसी तरह यह भी बताया जाए कि किस तरह स्वामी विवेकानंद ने पश्चिम को वेदांत और योग से परिचित कराते हुए यह बोध कराया था कि वेदांत में सभी धर्मों की एकात्मक एकात्मकता व्यक्त होती है। इसी भांति इतिहास के विद्यार्थियों को यह भी पढ़ाया जाना चाहिए कि बीसवीं शताब्दी के पहले दशक में किस तरह सखाराम गणेश देउस्कर की किताब देशेर कथा का राष्ट्रीय जीवन में कितना व्यापक प्रभाव पड़ा। नेक्स्ट आर्टिकल है हंगामा ना हो। देखिए मानसून सत्र को लेकर आर्टिकल है ये, और पहली ही न्यूज़ थी कि मानसून सत्र में हंगामा ना हो इसलिए सर्वदलीय बैठक बुलाई थी, इसलिए इस आर्टिकल को डिस्कस नहीं करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट पेज पर आते हैं। नेक्स्ट पेज है हमारा बिजनेस पेज। बिजनेस पेज में जो पहली न्यूज़ है कि क्रिप्टो में निवेश को लेकर बढ़ा है रुझान। तो सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि क्रिप्टो करेंसी क्या होती है। जो जो बात हो रही है कि क्रिप्टो करेंसी एक डिजिटल करेंसी है जिसे एक डिसेंट्रलाइज्ड सिस्टम द्वारा मैनेज किया जाता है। इसमें प्रत्येक लेन देन का डिजिटल सिग्नेचर द्वारा वेरिफिकेशन किया जाता है और क्रोपो और क्राइपोटोग्राफी की मदद से इसका रिकॉर्ड रखा जाता है। तो आज अब हम ये जानेंगे कि क्रिप्टो करेंसी की आवश्यकता क्या है। देखिए, पिछले साल अप्रैल में एक क्रिप्टो करेंसी की कीमत बारह हजार रुपये थी, जो अभी पच्चीस हजार रुपये के स्तर पर है। एक साल में इस प्रकार के रिटर्न को देखते हुए ही भारतीय निवेशकों का रुझान क्रिप्टो करेंसी को लेकर साफ देखा जा सकता है। पिछले एक साल में क्रिप्टो करेंसी में होने वाली भारतीय निवेश में 612 प्रतिशत की वृद्धि हुई है। ब्लॉकचेन एनालिस्टिक फर्म ने ये रिपोर्ट में बताया है कि पिछले साल क्रिप्टो बाजार में भारतीयों का निवेश बानवे दशमलव तीस करोड़ डॉलर का था, जो एक साल में बढ़कर छः दशमलव छः अरब डॉलर हो गया है।
क्रिप्टो करेंसी में ट्रेडिंग करने वालों की संख्या दो दशमलव तीन करोड़ है, तो ब्रिटेन में सिर्फ तेईस लाख लोग इसमें ट्रेडिंग करते हैं, यानी कि अमेरिका में दो दशमलव तीन करोड़ और ब्रिटेन में तेईस लाख। हालांकि क्रिप्टो करेंसी को लेकर सरकार का रुख अभी भी पूरी तरह स्पष्ट नहीं है। पिछले दो साल से सरकार के अंदर क्रिप्टो करेंसी को लेकर ऊहापोह की स्थिति है। पहले सरकार क्रिप्टो को प्रतिबंधित करने के लिए बिल लाना चाहती थी, अब क्रिप्टो को नियंत्रित करने की बात चल रही है। तो आपको क्रिप्टो करेंसी के बारे में पता चल गया। इस समय टॉप फाइव क्रिप्टो करेंसी कौन सी है ये जान लीजिए। पहले नंबर पर है बिटकॉइन, दूसरे नंबर नंबर पर है इथीरियम, तीसरे नंबर पर है रिपेल, चौथे नंबर पर है लिटिकॉइन और पांचवें नंबर पर है कॉर्डन। तो ये टॉप फाइव क्रिप्टो करेंसी थी। नेक्स्ट न्यूज़ पर आते हैं। आरबीआई के पास बैड बैंक के लिए आवेदन करेगा आईबीए। तो इसमें अब आपको पॉइंट ही पॉइंट मिल रहे हैं कि आरबीआई के बारे में जानेंगे, उसके बाद बैड बैंक के बारे में जाएंगे जानेंगे, आईबीए के बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले हम आरबीआई के बारे में जान लेते हैं। देखिए, आरबीआई की स्थापना जो है वो बैंकिंग अधिनियम 1934 के तहत हुई थी और आरबीआई की जो स्थापना है एक अप्रैल 1935 को हुई थी। इसका राष्ट्रीयकरण उन्नीस सौ उनचास में हुआ था और इसमें ये भारत ये जो बैंक बनाया गया था वो जो बैंक हैं या वित्तीय संस्थानें हैं उन पर नज़र रखने के लिए बनाया गया था, इसलिए आरबीआई को हम बैंकों का बैंक भी कहते हैं। वर्तमान में आरबीआई के जो गवर्नर हैं वो शक्तिकांत दास हैं और चार डिप्टी गवर्नर होते हैं आरबीआई के। तो चारों डिप्टी गवर्नरों के बारे में भी आपको पता होना चाहिए। पहले हैं टी रवि शंकर डिप्टी गवर्नर, दूसरे हैं एम राजेश्वर राव, तीसरे हैं एम डी पात्रा और चौथे हैं एम के जैन। तो चार डिप्टी गवर्नर हैं। उसके बाद हमें अब आईबीए के बारे में जानना होगा। आईबीए, देखिए आईबीए जो है वो इसका फुल फॉर्म होता है इंडियन बैंक्स एसोसिएशन। इसकी स्थापना 26 सितंबर 1946 को भारत से संचालित होने वाली भारत में बैंकिंग प्रबंधन हेतु एक प्रतिनिधि संस्था के रूप में हुई थी। भारतीय बैंकों एवं वित्तीय संस्थानों ने इसकी स्थापना की थी। इस संघ की स्थापना भारतीय बैंकिंग के विकास, समन्वय एवं मजबूत करने के उद्देश्य से की गई थी। तो इसकी स्थापना आपको पता चल गई 26 सितंबर 1946 को। वर्तमान में इसके चेयरमैन हैं राज किरण राय, जो कि Union Bank of Union Bank of India के चेयरमैन हैं।
उसके बाद अब हमें जानना है कि बैड बैंक क्या है। देखिए, बैड बैंक से मतलब ऐसे वित्तीय संस्था से है जो बैंकों के फंसे कर्ज खातों को अपने कब्जे में लेता है और उसका समाधान करता है। बैंक करीब 80 बड़े एनपीए यानी फंसे कर्ज वाले खाते नेशनल एसेट री रिकंस्ट्रक्शन कंपनी यानी कि एनएआरसीएल को ट्रांसफर कर सकते हैं। वित्त वर्ष 2021-22 के बजट में घोषित एनएआरसीएल बैड बैंक के नाम से जाना गया। तो इंडियन बैंक एसोसिएशन जल्द ही रिजर्व बैंक के पास 6000 करोड़ रुपए की प्रस्तावित पूंजी के साथ राष्ट्रीय संपत्ति पुनर्गठन कंपनी लिमिटेड यानी कि एनएआरसीएल, जिसके बारे में आपको बताया गया है, या बैड बैंक के गठन के लिए आवेदन करेगा। सूत्रों के मुताबिक आईबीए को इसके लिए लाइसेंस मिल चुका है। कंपनी के पंजीकरण के लिए 100 करोड़ रुपए की शुरुआती पूंजी डालने की प्रक्रिया दिशा निर्देश के तहत हो रही है। अगला कदम ऑडिट का होगा। इसके बाद आईबीए संपत्ति पुनर्गठन कंपनी के लाइसेंस के लिए रिजर्व बैंक के पास आवेदन करेगा। रिजर्व बैंक ने 2017 में पूंजी की अनिवार्यता को 2 करोड़ रुपए से बढ़ाकर 100 करोड़ रुपए कर दिया था और केंद्रीय बैंक का मानना है कि डूबे कर्ज को खरीदने के लिए कहीं अधिक राशि की जरूरत होती है। नेक्स्ट न्यूज़ है, सरकार व श्रमिक यूनियन के बीच अब हर सप्ताह संवाद। देखिए, जो मेक इन इंडिया है उस कार्यक्रम को और बढ़ावा देने के लिए, मैन्युफैक्चरिंग को गति देने के लिए, इंडिया को मैन्युफैक्चरिंग हब बनाने के लिए अब भारत सरकार ने एक निर्णय लिया है कि जो श्रमिक यूनियन है उनके साथ हफ्ते में एक बार संवाद किया जाएगा। उनकी कार्य प्रणालियों को किस तरीके से चलाया जाए, उसमें विस्तार किया जाए, सुधार किया जाए, इस पर बातें की जाएंगी। और पिछले हफ्ते मंत्री ने हर यूनियन से मुलाकात व चर्चा पूरी कर ली है। शुक्रवार से श्रमिक यूनियन संघ संवाद करने का साप्ताहिक काम भी शुरू कर दिया गया है, जो अब प्रत्येक शुक्रवार को किया जाएगा। पिछले शुक्रवार को INTUC C two B M S जैसे कई श्रमिक यूनियन संघ श्रम मंत्री से मिले और उनसे बात करी। उन्होंने बताया, श्रमिकों की समस्या के साथ औद्योगिक गतिविधियों की जानकारी के लिए श्रमिक यूनियन के साथ संवाद कायम करने का सिलसिला शुरू हो गया है। संवाद होने से श्रमिक यूनियन भी सरकार के नजरिए को पहले से जान रही होती हैं। नेक्स्ट न्यूज़ पर आते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ है, जंग के बीच तालिबान समझौते के पक्ष में अब दिख रहा है। तालिबान कहीं ना कहीं अब ये चाहता है कि वो अफगानिस्तान से समझौता कर ले। देखिए, तालिबान की जो स्थापना है वो आपको पहले न्यूज़ में बताई गई थी कि सितंबर उन्नीस में कांधार, अफगानिस्तान में हुई थी। लेकिन तालिबान के बारे में भी जान लीजिए कि तालिबान एक इस्लामिक कट्टरपंथी राजनीतिक आंदोलन है। इसकी सदस्यता पाकिस्तान तथा अफगानिस्तान के मदरसों में पढ़ने वाले छात्रों को मिलती है। 1996 से लेकर 2001 तक अफगानिस्तान में तालिबान शासन के दौरान मुल्ला उमर देश का सर्वोच्च धार्मिक नेता था। उसने खुद को हेड ऑफ सुप्रीम काउंसिल घोषित कर रखा था। तो अब इसमें अफगानिस्तान से में जारी जंग के बीच कतर की राजधानी दोहा में चल रही वार्ता के शुरू होने के बाद तालिबान के सुर बदल रहे हैं। अफगानिस्तान के सुप्रीम नेता हिजाबुल्लाह ने कहा है कि वे मौजूदा संघर्ष को रोकने के लिए राजनीतिक समझौते का पुरजोर समर्थन करते हैं। दोहा में एक दिन पहले ही तालिबान और अफगानिस्तान सरकार के एक प्रतिनिधिमंडल के बीच वार्ता शुरू हुई है। वार्ता का पहला दौर शुरू होने के बाद अब इस बात की संभावना बढ़ रही है कि हिंसा के वर्तमान हालात में समझौते की कोई राह निकाली जा सकती है या नहीं। इसको लेकर तालिबान ने भी सकारात्मक संदेश दिया है। तो ये आज का यानी 19 जुलाई 2021 का Dainik Jagran का राष्ट्रीय संस्करण था। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।